pulsar एक ऐसा ब्रांड जो खुद अपने दम पर आगे बढ़ रहा है। Bajaj कंपनी ने अपना लोगो यहाँ से हटा दिया क्योंकि pulsar अपने आप को आगे लेके बहुत ज़बरदस्त तरीके से बढ़ रहा है। 2001 में pulsar का रेवोल्यूशन हुआ था और आज 19 साल के बाद भी नंबर वन की पोजीशन पे कायम है। डेढ़ सौ सीसी सेगमेंट में सबसे ज़्यादा ये बाइक बिकती है और जितने भी इसके राइवल हैं सबको ये टेरराइज करती है। 42 परसेंट मार्केट में सिर्फ अकेली इस बाइक का शेयर है जो डेढ़ सौ सीसी में आती है। इसको लेके 2001 में भी लोग धूम मचाते थे और आज भी इसको लेके धूम मचाना चाहते हैं। मेरे दोस्त ने भी सोचा था कि इस बाइक को लेके धूम धूम करेंगे, <laughs> लेकिन इस बाइक ने उसके साथ बूम बूम कर दिया। तो उसी से पूछ लेते हैं क्या बूम बूम उसके साथ हुआ है, कैसे हुआ है और अब वो इस बाइक के साथ आगे बढ़ेंगे या नहीं बढ़ेंगे। तो चलिए बात आगे नहीं ज़्यादा नहीं बढ़ाते हैं, उनका दुखड़ा सुनने के लिए उन्हीं को बुलाते हैं। तो ये हमारे दोस्त हैं जो इस Bajaj pulsar के साथ धूम मचाना चाहते थे लेकिन नहीं मचा पाए, ये कुछ और ही मचा रहे हैं। तो अब ये दुखड़ा रोएंगे अपना इस Bajaj pulsar के लिए। चलो जी, आप ना रोना, सिर्फ दुखड़ा रोना है, ठीक है। बताइए चार महीने में इस बाइक ने क्या क्या आपको दुख दे दिया?
ओके, तो मैं जल्दी जल्दी से कवर करता हूँ सारी चीज़ें, बताता हूँ कि इसमें क्या दिक्कत आई थी, कैसे क्या हुआ था और उन दिक्कतों से कैसे बचना है, ये भी मैं बताऊँगा वीडियो के लास्ट में आपको। तो प्लीज़ वीडियो लास्ट तक देखना ताकि आपको ऐसी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़े तो आपको कैसे बचना उनसे।
सब्सक्राइब का बोल दो,
सब्सक्राइब चैनल प्लीज़ ज़रूर करिएगा, बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस लेके आएंगे हम इसमें, अभी लेके आ भी रहे हैं।
लाइक का लाइक का बोल दो,
लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब
अभी करेंगे ये बोल दो,
अभी कर लीजिए प्लीज़।
<laughs>
पैसे गिन दिए मेरे कितने हो गए तो यार मैं ये बाइक लेके आया था, उसमें एक इंजन पे स्क्रैच मार्क था।
जी।
सबसे पहले तो इंजन पे स्क्रैच मार्क था, मैंने ले ली, कोई दिक्कत नहीं आई क्योंकि मुझे जल्दी में लेनी थी ये बाइक, मुझे थोड़ी सी अर्जेंसी थी इसकी। उसके बाद हो सकता है आपको भी लेनी पड़ जाए कभी ऐसी, तो ये इसमें ना तो Bajaj की गलती कहूँगा मैं, ना अपनी कहूँगा, दोनों को उनको देनी थी, मैंने लेनी थी, बस ख़त्म बात। मुझे लगा कोई बड़ा इशू नहीं है, ले ली मैंने, ठीक है। उसके बाद जब मैं वापस इसको लेके आ रहा था अपने घर पे, तो इसमें से इंजन में से एक ब्रीदिंग साउंड आ रहा था इसमें से, जो कि इसमें आज तक है कंटिन्यूस। वो ब्रीदिंग साउंड बड़ा ही इरिटेटिंग है। इंजन साउंड होता है, उसके अलावा एक ब्रीदिंग साउंड है, उसमें आप कह लो कि ज़र्र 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 ऐसे कंटिन्यू आता है वो। जब भी चालीस से ऊपर स्पीड जाती है, फिफ्थ गियर होता है, तो पैंसठ की स्पीड तक वो चलता है। दो पॉइंट।
ये आपको लगता है कि ये ब्रीदिंग साउंड गलत है, Bajaj ने मशीन नहीं इंसान बनाया, ये सांस लेता है, ठीक है।
ऐसे इंसान से ये तो जोड़े दो हाथ, ये जोड़े पैर, भाई हमें ना चाहिए ऐसे इंसान। इंसान चलाएगा, इंसान को ही चलाएगा इंसान। खैर कोई बात नहीं भाई, मैं आगे बताता हूँ।
एक हफ्ते के अंदर फिर इसके अंदर मैं ऑफिस से बाइक लेके आ रहा था तो रैंप पे चढ़ रहा था, इसकी पेट्रोल टैंक में से जो पाइप नीचे आता है इंजन की तरफ, उसमें से एक कपलिंग होती है वो टूट गई, उसमें से पेट्रोल निकलने लगा। मैंने टेप मार के उसको ऐसे रफा दफा कर दिया, उनको फ़ोन किया कि भाई इसमें ऐसे ऐसे दिक्कत आई है। कहते कि सर आ जाओ हम इसको चेंज कर देंगे, देख लेंगे क्या दिक्कत है। मैं गया भाई साहब, तीन महीने पहले मैं, मैंने उनको दिखाया था, तीन साढ़े तीन महीने पहले। ये उनके पास वो पार्टी नहीं है जो कपलिंग जो लगती है, इतना सा पार्ट होता है, वो पार्टी नहीं है उनके पास, आज तक आया भी नहीं है। बीस बार मैंने उनसे पूछ लिया कि भाई ये क्या करो, अभी अभी तक इसके अंदर टेप लगी हुई है।
और ये है कितनी कितनी पुरानी बाइक है ये?
जैसे कि आप ये जुलाई के स्टार्टिंग मैंने ली थी,
जुलाई 2020 में।
जुलाई 2020 में स्टार्टिंग में फर्स्ट वीक में ली थी मैंने।
और ये pulsar 150 का टॉप मॉडल है।
टॉप मॉडल है, twin disc का ये, तो वो भी इनके पास नहीं है अवेलेबल। फिर फर्स्ट सर्विस पे इसके इस पे मास्किंग टेप लगी होती है pulsar के लोगों पे, तीन मास्किंग टेप, वो जब निकलती हैं या तो आप उनको पहले निकाल दो, अगर बाद में निकालोगे तो बुरी तरह से चिपक जाती हैं और फिर उतरती नहीं है ढंग से। तो वो मास्किंग टेप उन्होंने हटाई होगी, इस पर प्रेशर मारा होगा, टंकी के बिल्कुल यहाँ से pulsar के पी के ऊपर से पेंट उतर गया इसका भाई साहब, पेंट नई बाइक का फर्स्ट सर्विस,
और वो भी सिर्फ़ पानी के प्रेशर से।
पानी के प्रेशर से पेंट उतर गया इसका, ऐसे उतर गया वो पूरा।
ये लो।
इस पर पैच है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं वीडियो में, पैच बना हुआ पूरा। ये जो रेड रेड सा पार्ट दिख रहा है आपको, ये रस्टिंग जो टंकी के ऊपर होती है ना मेटालिक, वो वाला दिख रहा है आपको। उसके बाद ये जो ब्रीदिंग साउंड आ रहा है इसका इंजन का, ये इसकी परफॉर्मेंस रिलेटेड दिक्कत है, जिसकी वजह से मुझे एक और दिक्कत आई। मैं एक्सप्रेसवे पे जा रहा था, वहाँ पे स्पीड रही होगी मेरी 101 से लेके 105 तक। जब मैं उस स्पीड पे पहुँचा तो बाइक ने एक जर्क मारा और स्पीड एकदम से स्लो हो गई इसकी, फिर एकदम से हाई, फिर स्लो। ऐसा मेरे साथ कम से कम तीन चार बार हुआ जब स्पीड इतनी स्पीड पे गई one zero one two one zero five. By chance अगर इंजन बंद हो जाए तो एक्सीडेंट तो पक्का है।
ये तो ऐसा हो जाता है, बैट्समैन ने मारा सिक्सर और जाके लग गया हो ऊपर जो कैमरा घूमता ना ड्रोन कैमरा उस पर लग गया।
मैंने आपको पहले भी कहा था और अब भी कह रहा हूँ, शट अप! ए, ऐसे ही छोड़ो इसको, इग्नोर हर।
इसको हम माफ़ कर देते हैं बच्चे को, ये पहले ही दुखी है, ठीक है? तो ये सेटअप कहे या कुछ भी कहे, ठीक है ना? इसको माफ़ करते हुए सिर्फ़
तो मैंने दिखाई, मैं कहा भाई इसमें दिक्कत है कि वो भी उनके पास कोई सोल्यूशन नहीं हुआ, क्योंकि वो ब्रीदिंग की वजह से आ रहा था। उनको ब्रीदिंग प्रॉब्लम फाइंड आउट नहीं हुई कि किस पाइप में से कहाँ से क्या लूज़ है। उन्होंने एक टाइट ज़रूर करा था इसके अंदर, लेकिन उससे कुछ नहीं हुआ। मैंने ही एक जुगाड़ करके, बस ऐसे ही मैं देख रहा था तो मुझे लगा कि एक पाइप लूज़ है, मैंने ही उस पर एक तार बांधा बढ़िया तरीके से, जैसे कि आप देख रहे हैं ये वाला पाइप लूज़ था, इस पर मैंने ये तार बांधा लपेट के, और उसके बाद कुछ कम ज़रूर हुआ है साउंड, लेकिन पूरी तरह से सही नहीं हुआ है।
नहीं हुआ है।
ठीक है, ये हो गई दिक्कतें।
अब इसको मैं बताता हूँ एक और दिक्कत क्या आने वाली है। खड़ा हो, उधर खड़ा हो, सब।
अब एक और दिक्कत जो इनको आई, वो यार बड़ी कॉमन प्रॉब्लम हो गई आज के टाइम पे ना, बड़ी ही दिक्कत रहती है इस चीज़ की, insurance को लेके। कम हेयर, ठीक है, insurance को लेके ना बड़ी दिक्कतें रहने लग गई हैं। कभी तो जो इनका सर्वेयर होता है वो अपनी चलाता है, भाई इसमें ये आप गलत बता रहे हैं। कभी कंपनी के रूल ऐसे होते हैं जो हम अभी आपको देंगे नहीं। एक ब्रेजा से रिलेटेड भी दिक्कत आई थी, वो मैंने वीडियो डाल रखी है, आप आई बटन पर उसको देख लेना। इसमें क्या दिक्कत आई चार ही महीने में बाइक को, इसमें क्या दिक्कत आई वो भी आपको फिर से ये दुखी आत्मा बताएंगे।
यार एक्चुअली मेरी बाइक का एक छोटा सा एक्सीडेंट हो गया था, एक गाय का बछड़ा आगे आ गया था एकदम से साइड से, राइट साइड से। उसी दिन मैंने वो पाइप टाइट किया था और मैं देख रहा था कि यार थोड़ा सा चालीस पचास देख लेता हूँ चला के कि इसका साउंड, मुझे भी उस टाइम जाना हुआ, मैं चलाने लगा, देखने लगा कि भाई साउंड कुछ कम हुआ कि नहीं हुआ। साउंड का तो पता नहीं लगा, लेकिन वो जो साउंड साइड में से आ गया ना उसका ज़रूर पता लग गया, साउंड आ गया भाई, वो ज़बरदस्त था।
साउंड नहीं, साउंड आ गया।
स्पीड है वैसी तीस चालीस की थी, कोई ज़्यादा स्पीड भी नहीं थी। वो टकरा गया राइट में, टकराने के बाद जो इंजन का काउल होता है वो मतलब थोड़ा सा डिसलोकेटेड हो गया और उसके बाद पेट्रोल टैंक पे बहुत बढ़िया सा डेंट पड़ गया, बढ़िया दिखने वाला डेंट। ये जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये वाला डेंट पड़ा था, ये डेंट पड़ा, मैंने इसका राइट का इंडिकेटर टूट गया, वो ऐसे ही मैंने बस फिक्स कर रखा है टेम्परेरली। मैंने फ़ोन किया वहाँ पे बजाज में कि ऐसे ऐसे बात है, मैं लेके आ रहा हूँ बजाज बाइक को अपनी। मैं लेके गया वहाँ पे तो वो कहते कि वो insurance वाला चेक कर लेगा, इसको देख लेगा, सर्वे करके आपको बता देगा जैसा भी रहेगा इसमें। उसके बाद सर्वेयर मेरे को फ़ोन करके बोलता है, सर्वेयर ने मेरे को फ़ोन नहीं किया, सर्वेयर का नंबर मेरे को दिया बजाज वाले ने कि आप इसको फ़ोन कर लो, बात कर लो, ये मना कर रहा है। मैंने उसको फ़ोन, मैंने फ़ोन किया उसको, उसका मेरे पास कोई फ़ोन नहीं आया। एक हफ्ते पहले उसने चेक करी थी, एक हफ्ता तक मेरी बाइक बजाज के वहीं पे थी शोरूम में, सॉरी उसमें सर्विस सेंटर में।
ये दादागिरी है insurance वालों की।
मैंने फ़ोन किया, वो कहता है कि ये तो आपने या तो बजाज वालों से लगवाया है या आपने खुद लगाया है, ऐसा तो हो ही नहीं सकता, ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है, ये तो कोई लॉजिक ही नहीं बनता। मैं कहा ये मैंने जानबूझ के अपनी बाइक ख़राब करी है, ऐसे कौन करता है, जो एक्चुअल है वो है। तो ऐसे ऐसे करके उसने मतलब मेरी काफ़ी बहस हुई उसके साथ और उसने वो माना ही नहीं किसी तरह से। वो मेरे को इस बात पे आ गई आप तो स्टेटमेंट चेंज कर रहे हो, आप पहले ये कह रहे थे, पहले वो, कोई लॉजिक नहीं भाई उसकी बात में। ओरिएंटल का insurance था, सरकारी insurance है, मैं आपको बताऊंगा लास्ट में सारे पॉइंट्स जैसे बचना है सारी चीज़ों से, उसमें बताऊंगा कि आपको कैसे इनसे भी बचना चाहिए insurance वालों से।
लेकिन एक बात बता दूं, सरकारी जो कंपनी है ना, अपने गवर्नमेंट जो कंपनी है, कोशिश करो इनसे बचो, इनसे मत करो, क्योंकि कंपनियां तो ठीक है लेकिन जो इनके सर्वेयर होते हैं ना, ये बड़ी दिक्कत करते हैं।
अब मैं बताता हूँ मेरे साथ जो दिक्कतें आई, आप कैसे इनसे बच सकते हो। कोई ना कोई तो डिफेक्टिव पीस होता ही है यार बाइक का, इतने हज़ार पीस बनते हैं, एक आधे में तो डिफेक्ट निकल ही आता है, वो उसको जल्दी जल्दी निपटा देते हैं जिसको इमरजेंसी में लेनी होती है। लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है, बाइक को पूरी तरह से चेक करो, टेस्ट ड्राइव लो, कम से कम पचास की स्पीड तक भगा के देखो बाइक को टेस्ट ड्राइव में। पचास कम से कम भगाओ सारे के सारे गियर्स में।
और जो स्क्रैच जो स्क्रैच वाली बाइक होती है ना, एक बात बता देता हूँ, वो आपको डिस्काउंट भी ऑफर कर देते हैं उस पर।
अब्रप्ट
चलो कोई बात नहीं, हम इसमें ना आपको दस हज़ार रुपये छोड़ देंगे, पाँच हज़ार रुपये छोड़ देंगे।
मत लो,
आप दस हज़ार बचाने के चक्कर में ना और डेढ़ लाख रुपए खराब कर लोगे अपने।
वेस्ट कर रहे हो अपने। अगर परफॉर्मेंस रिलेटेड कोई भी आपके इसमें दिक्कत आती है तो कोशिश करो कि वो साथ के साथ ठीक हो जाए, बाद का तो बाद ही रहता है फिर।
हाँ।
अगर आपकी शोरूम वाले नहीं सुनते, बजाज मेल पे बहुत सुनता है आपकी, ये चीज़ मैंने देख ली है। मेरे में जो दिक्कतें थी, छोटी मोटी बीच में दिक्कतें आई थी, साउंड के लिए भी मैंने डाला था, बजाज से अगले दिन मेरे पास कॉल आ गया था कि सर क्या दिक्कत हो गई आपको। तुरंत उन्होंने जो है, हुई तो नहीं उनसे, उन्होंने कोशिश करी है साउंड वाली, अब तो साउंड इसमें काफ़ी हद तक ठीक हो गया, वो वाला पाइप जो मैंने चेंज किया था। लेकिन ऐसा मुझे इसलिए भी लग रहा है कि यार उनको इतनी नॉलेज नहीं है अभी, क्योंकि ये एफ I engine आया नया, एफ I engine के बारे में थोड़ा टाइम लगेगा उनको भी सीखने में, लेकिन उनके पास बंदे होने चाहिए, उन्होंने बनाया है यार चीज़ को, तो ट्रेनिंग दो या कुछ भी करो, वो तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी, कस्टमर क्यों भुगते इस चीज़ को,
इतना पुराना ब्रांड हो गया है पल्सर अब तो।
ठीक है। सरकारी से insurance मत लो, अगर आप नई बाइक लेने जा रहे हो, मैं कहता हूँ आप गाड़ी भी लेने जा रहे हो, उनको बोलो insurance के पैसे मत काटना, मैं insurance अपना खुद लूँगा। वो आपको बोलेंगे कि आप insurance अगर बाहर से लोगे तो बाइक तभी बाहर निकलेगी जब आप insurance के पेपर्स यहाँ पे सबमिट हो जाएंगे। एक दो घंटे लगेंगे आपके, एक वीडियो हम बना देंगे कि कैसे आप बाहर से insurance करा सकते हो। अगली वीडियो में हम यही बताएंगे कि बाहर से कैसे आप insurance करा सकते हो, और वो एक कॉल पे होता है, बैठे बैठे वहीं पे सारी चीज़ आपके पास आ जाएंगी, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
और उसमें पैसे भी कम लगते हैं। दुखड़ा आपने इनका देख लिया है, बेचारे काफ़ी मायूस हो गए हैं। ऐसा ना
पका दिया, चल, चल यहाँ से।
सब्सक्राइब कर देना।